जनरली आप वही देखते हैं, आप मतलब आपके जो प्रोफेशन के लोग हैं कि कहाँ टूटा, लेकिन नब्बे परसेंट बचा कैसे उस पर कोई नहीं बात करता। भाई नेचर का किसी का जोड़ नहीं है।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप LiveCities देख रहे हैं। बिहार में इस साल बाढ़ ने पहले ही दस्तक दे दी है। नेपाल और बिहार के कुछ हिस्सों में लगातार बारिश हो रही है, जिस वजह से नदियों का जलस्तर बढ़ गया है और सरकार के लिए एक बड़ा चैलेंज भी है। इस वक्त बिहार के जल संसाधन मंत्री संजय झा जी हमारे साथ हैं। नहीं लगता है कि इस बार थोड़ा डिफिकल्टी पहले आ गई?
हाँ बिल्कुल आ गई। अब ये समझिए कि इस टाइम में पिछले चार पाँच साल में गंडक में पचास हज़ार क्यूसेक पानी आता था पंद्रह सोलह सत्रह जून के आसपास, और अभी चार लाख साढ़े चार लाख के आसपास आ गया। माने आज चार लाख बारह हज़ार क्रॉस कर रहा है गोपालगंज में, माने एट नाइन टाइम्स ज़्यादा। तो ये तो अनप्रेसिडेंटेड है, ऐसा तो पिछले चार पाँच साल में नहीं हुआ। ये आता था लेकिन जुलाई में, अगस्त में, लेकिन मिडिल ऑफ जून में इतना पानी आ जाएगा। और पूरा जो नेपाल का कैचमेंट है, हम लोगों को बिहार में बारिश जो होती है उससे ज़्यादा चिंता होती है नेपाल में क्या बारिश हो रही है। तो नेपाल के कैचमेंट में जो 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 गेज स्टेशन है करीब बीस पच्चीस, उस स्टेशन में पिछले अड़तालीस पचास घंटे में आपको, मैंने कल कल की बात मैं कर रहा हूँ, उससे पहले दो दिन करीब दो सौ एम एम से ज़्यादा बारिश हुई, दो सौ मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश हुई। प्लस जो इंडियन साइड, बिहार साइड में भी बारिश हुई, दोनों कंबाइंड करके तो पानी काफ़ी आ गया। और निश्चित रूप से एक चिंता का तो कंसर्न का बात हो ही जाता है एक लेवल के बाद, लेकिन इतना मैं कह सकता हूँ कि पूरा एम्बैंकमेंट सुरक्षित है। Twenty four seven engineer embankment पर मूव कर रहे हैं। कुछ लोग मजाक में भी बोल देते हैं, लेकिन भाई एम्बैंकमेंट मिट्टी का है, एम्बैंकमेंट कोई पत्थर का नहीं बना हुआ है। तो उसमें रैट होल भी हो सकता है, उसमें फॉक्स होल भी हो सकता है, उसमें सीपेज भी हो सकता है, उसमें पाइपिंग भी हो सकता है। जब इतना एक्सेसिव वाटर आता है तो उसको अटेंड करना इमीडिएटली, वो सारा अटेंड किया जा रहा है। आज भी फैजल्लापुर वगैरह में सीपेज हो रहा था, उसको अटेंड किया गया है। और एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ आज हम लोगों ने किया है कि जो सत्तर घाट पुल है, जहाँ की जब पिछली बार प्रॉब्लम हुआ, आपको ध्यान होगा गोपालगंज में, हाँ, तो वो सड़क नया बना था,
हाँ, अप्रोच जो पुल था उसका वो सड़क जो थी उधर गई।
थोड़ा टेक्निकली मैं समझा दूं मैं तो अब थोड़ा कि होता क्या है, जब ब्रिज बन जाता है तो ब्रिज में अगर आप पानी का फ्लो प्रॉपर नहीं देंगे तो उसके ऊपर ऑब्स्ट्रक्शन रुकना शुरू हो जाता है, और वो जब फ्लो प्रॉपर नहीं होता है तो वो फिर बांध को डैमेज करता है। तो सत्तर घाट में हम लोगों ने I I T N I T Patna के इंजीनियर को और डिपार्टमेंट के लोग गए और उनका रिकमेंडेशन है कि सत्तर घाट पुल को आठ सौ दस मीटर और एक्स्ट्रा पुल बनाना पड़ेगा, तो वो तो बरसात के बाद बनेगा, तभी वो फ्लो ठीक होगा गंडक का। तो मीनवाइल हम लोगों ने टेम्प्रोरी वाटर वे के लिए एक दो जगह पानी निकालने का पी डब्ल्यू डी ने काम किया है। आज हम लोगों ने ड्रोन भेजा है, जो ड्रोन से वहाँ का पूरा एक असेसमेंट भी लेगा। और एक आपको ध्यान होगा, एक कंट्रोवर्सी भी हुआ था जब जब यू पी ने आपको एक चैनल खोदना शुरू किया था, तो वो चैनल फिर रोक दिया गया क्योंकि वो
कई जगह पर हम लोग देखें, जैसे वाल्मीकि नगर बराज की बात हो या फिर अन्य बराज की बात हो, तो तटबंधों को मजबूत करने के लिए प्रयास तो किया जाता है, सरकार हर बार दावे करती है, तो कई जगहों पर क्या पक्कीकरण हो रहा है या फिर
नहीं नहीं दो बात है इसमें। जनरली आप वही देखते हैं, आप मतलब आपके जो प्रोफेशन के लोग हैं कि कहाँ टूटा, लेकिन नब्बे परसेंट बचा कैसे उस पर कोई नहीं बात करता। ऐसे भी तो है ना कि जो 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 कि इसका प्रोटेक्शन ये होता है इतना इतना बड़ा एरिया का। तो ये मैं कह सकता हूं आपको कि आ, आ, और इतना बड़ा पक्कीकरण कैसे होगा, इसका लेंथ तो बहुत बड़ा है, ये डिबेट अलग छिड़ जाएगा। आप उस डिबेट में जाना चाहेंगे तो मैं तो डिबेट उस पर आना चाहता हूं।
नहीं, पिछली बार भी हमने देखा था जब आप लोगों ने बांध पर मरम्मती कार्य शुरू किया था तो एक नेशनल इशू हो गया था, उस वक्त भी समस्याएं आई थी।
नेपाल साइड में ये पिछली बार प्रॉब्लम कुछ जगह आया था, मुख्यमंत्री खुद जयनगर गए, आपको ध्यान होगा, नेपाल के बॉर्डर पे गए वो, और उन्होंने इंस्ट्रक्शन दिया क्योंकि वहाँ काम में डिस्टर्बेंस हो रहा था। उसी तरह ललबकिया जो मोतिहारी साइड में है, वहाँ हम लोगों को प्रॉब्लम हुआ। तो ये समस्या तो ऑफ एंड ऑन आता रहता है, इस बार ऐसी कोई समस्या नहीं आई है। लार्जर इशू ये है, जो मेरा अपना मानना है, जो मेरा अनुभव दो वजह से, एक तो मैं नॉर्थ बिहार से आता हूँ, मिथिला एरिया से आता हूँ, बाढ़ पीड़ित क्षेत्र से आता हूँ, समस्या से अवगत हूँ, जानता हूँ कि इसका क्या इम्प्लीकेशन होता है। और ख़ास करके अगर कोई असेसमेंट करे, मैंने कहा है डिपार्टमेंट को कि अगर हम लोग असेसमेंट करें कि एक साल में बाढ़ से सरकार का कितना डैमेज होता है, हम कितना भी रोड बना लें, कितना भी ब्रिज बना दें, कितना भी एग्रीकल्चर में काम कर लें, अगर बाढ़ के प्रकोप को हम लोगों ने ख़त्म नहीं किया तो ह्यूमन लॉस अलग, एग्रीकल्चर लॉस अलग, तो ये जो इतना बड़ा लॉस है और नेपाल में हम लोग कुछ मूव ही नहीं कर पा रहे।
अल्टीमेटली हम कोई जस्टिफाई नहीं कर रहे हैं क्योंकि चैलेंजेज हैं।
नहीं, मतलब सरकार के सामने चैलेंजेस है।
सारा रिवर का उद्गम है नेपाल, अब नेपाल से इंटर करता है बिहार में, हाइट पर है, पहाड़ी एरिया है, सीधा प्लेन में आता है, आप समझ सकते हैं। तो वहां पर बनना था हाई डैम, चर्चा इतना दिन से है, दो हज़ार एग्रीमेंट है, इंडिया नेपाल ट्रीटी है, बनना है, उनको भी फायदा होगा।
आपको लगता है कि इस वजह से Bihar सरकार की काफ़ी फजीयत होती है हर साल?
नहीं नहीं, फजीहत तो मैं नहीं कहूंगा बिहार से, ये तो गलत वो हो जाएगा।
क्योंकि
Bihar सरकार जो बिहार में करना है वो सारा काम करती है, लेकिन जब इंटरनेशनल मैटर होता है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा होता है, तो Bihar सरकार थोड़े जाके बात करती है उसमें, उसमें तो भारत सरकार बात करती है। अब भारत सरकार भी सिंसियरली बात कर रही है, कोऑपरेशन मुझे नहीं लगता है नेपाल से बहुत मिल पा रहा है इसमें।
इस बार क्या काम हो रहा है, क्योंकि अभी ही जून में जब पानी आ गया तो आपने कहा कि हाँ चैलेंजिंग है, बड़ा चैलेंज है, लेकिन अभी जुलाई बाकी है, अगस्त बाकी है, कई निचले इलाकों में पानी घुसने लगा है।
जब नहीं, अब तो भाई नेचर का किसी का जोड़ नहीं, अब नेचर क्या चाहता है। अब मुंबई में कितनी बारिश हुई आप बताइए, अभी एक वीक पहले, दस दिन पहले लग रहा था कि मुंबई में इतनी जबरदस्त बारिश हुई है, तो क्या, लेकिन इतना मैं जरूर आपके माध्यम से कह कह सकता हूं कि ये नॉर्मल टाइम नहीं था। इस कोरोना काल में हमारे इंजीनियर भी बहुत सारे पॉजिटिव हुए, कुछ इंजीनियर का डेथ भी हो गया, कॉन्ट्रैक्टर जो है वो भी पॉजिटिव हो गए। अब बिहार में जो कॉन्ट्रैक्टर है, मैं थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ, यहाँ के कॉन्ट्रैक्टर ये कोई प्रोफेशनल टाइप कंपनी टाइप नहीं चलाता है। कॉन्ट्रैक्टर बीमार हुआ, उसका कंपनी आधा बंद हो जाता है, अब काम कैसे होगा, उसका चेक कौन साइन करेगा, ये समस्या हुई है। लेबर नहीं मिल रहा था, मटेरियल का मूवमेंट नहीं था क्योंकि लॉकडाउन था। इस सब विपरीत परिस्थिति में हम लोगों ने टाइम पर जो एंटी इरोजन का काम करना था वो कर लिया
लोग
और फ्लड फाइटिंग का काम के लिए तैयार है, डिपार्टमेंट तैयार है, कोशिश पूरी है, कहीं कुछ होने नहीं देंगे।
लोगों को क्या आश्वस्त करें, क्योंकि लोग काफ़ी डर गए हैं।
बिल्कुल लोग आश्वस्त रहे, कोई चिंता की बात नहीं है, किसी भी परिस्थिति के लिए सरकार तैयार है। और पर्सनली ऐसे गंडक में ही हुआ, पर्सनली मुख्यमंत्री भी एक एक मिनट मॉनिटर कर रहे हैं फ्लड सिचुएशन को, तो कोई समस्या नहीं होगी। जब से हम लोग एम्बैंकमेंट स्ट्रेंथन है, आ, पहली बार मुझे लगता है कि जो एम्बैंकमेंट एंड फ्लड फाइटिंग काम के अलावा टेक्नोलॉजी को भी हम लोगों ने पिछले कुछ समय से यूज करना शुरू किया।
नहीं, क्योंकि एक आखिरी सवाल आपसे है, क्योंकि राहत कार्य की जब आप बात कर रहे हैं तो लोगों को फिर बचाना पड़ता है, उन्हें खाना खिलाना पड़ता है, रहने का आश्रय देना पड़ता है, बारिश भी हो रही है और ऊपर से कोरोना।
नहीं, मैंने कहा ना बहुत डिफिकल्ट टाइम है, कोरोना भी है, लेकिन लोग जानता है कि नीतीश कुमार को कि आपदा में उनके परफॉर्मेंस को शायद देश में इतना बात आ नहीं पाती है, बिहार के अच्छे काम का बात नहीं आ पाता है, लेकिन आपदा के समय में जिस हिसाब से सरकार परफॉर्म करती है, तो ऐसी कोई भी परिस्थिति होगी, जो जो मुख्यमंत्री का कहना है कि पहला अधिकार खजाना पे आपदा पीड़ितों का है, तो वो सिर्फ बोलने में नहीं है, वो प्रैक्टिस में करके दिखाता है। तो मुझे नहीं लगता है कि कोई समस्या होगी। और जहाँ तक जल संसाधन और फ्लड का बात है, इतना मैं जरूर एश्योर करता हूँ, हमारे विभाग के सारे इंजीनियर और सरकार पूरी तरह से twenty four into seven alert है इसके।
देखिए, बिहार में भले बाढ़ आए, क्योंकि कुदरत का कहर कैसा होगा कह नहीं सकते हैं, कुदरत क्या करिश्मा करेगी कह नहीं सकते हैं, लेकिन सरकार हर प्रयास कर रही है और तैयार भी है। बहरहाल संजय झा Bihar सरकार के मंत्री हमारे साथ हैं, उन्होंने क्या कुछ कहा है, लोग डरे नहीं क्योंकि कोरोना का भी एक बड़ा खतरा है और लोगों को बचाना भी है। ये दोनों काम सरकार बखूबी अपने ढंग से निभाएगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ फेसबुक पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।
जनरली आप वही देखते हैं, आप मतलब आपके जो प्रोफेशन के लोग हैं कि कहाँ टूटा, लेकिन नब्बे परसेंट बचा कैसे उस पर कोई नहीं बात करता। भाई नेचर का किसी का जोड़ नहीं है।